Yes dear ICSE students, कैसे हैं आप सब? मैं हूं आपका दोस्त Bajrang अग्रवाल और आज हम स्टार्ट करेंगे ICSE economics. ICSE economics बहुत इजी है, मगर मेरे को पता है कि बच्चे इसको रट रट के एग्जामिनेशन पे जाते हैं। आप लोगों को पता है कि मैं सीए फाउंडेशन लेवल पे पढ़ाता हूं और सीए फाउंडेशन लेवल पे पढ़ाने के बाद ये एहसास हुआ है मेरे को कि बच्चों का बेस बहुत कमज़ोर है। So commerce students, ICSE students, अगर आपने Economics सब्जेक्ट चूज़ किया है तो आने वाले क्लास 11 एंड क्लास 12 में भी आपको Economics पढ़ना है। और अगर अभी से आप रट कर एग्जामिनेशन दोगे तो बेस आपका कभी भी नहीं बन पाएगा। अगर आप आगे चल के प्रोफेशनल स्टडीज़ में ज़बरदस्त तरीके से सक्सेसफुल होना चाहते हो तो ये एकदम सही समय है। एक बात मैं और बोलना चाहता हूँ कि ICSE एग्जामिनेशन इतना ज़्यादा इजी है कि बच्चों को बहुत कम मेहनत करने से आराम से 85 मार्क्स मिल जाते हैं, बहुत कम मेहनत करने से। तो क्या मैं आपको शॉर्टकट में पढ़ा के मार्क्स दिलाने वाला टीचर हूँ? नहीं, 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 बिल्कुल भी नहीं। देखो, मार्क्स तो आपको 95, 98, 99, 100 तक मिल जाएगा। क्यों? क्योंकि हम इन डेप्थ एनालिसिस करेंगे। बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग है Economics, हमारे डे टू डे ज़िंदगी से बहुत करीबी से जुड़ा हुआ है Economics. ये हम आज जान लेंगे। तो उससे पहले किस पैटर्न पे हम पढ़ाई करेंगे मैं आपको ये बताना चाहता हूँ, और कोर्स हमारा कब तक फ्री है मैं ये भी बताना चाहता हूँ। तो सबसे पहले मैं ये बताना चाहता हूँ, लॉकडाउन का समय चल रहा है तो ये पूरा कोर्स फ्री रहेगा 30 जून तक, 30 जून 2020। From 1 July we will start charging a very nominal fee, और ये नॉमिनल फ़ी रहेगा 50% of your area teacher fees. आपके एरिया में जो फ़ी है उसका 50% देंगे। वो भी आप तब देंगे जब आपको लगता है कि आप ऑनलाइन वीडियो क्लासेस में बहुत अच्छे तरीके से फॉलो कर पा रहे हो मेरे को और सब कुछ समझ पा रहे हो। तो जून तक वैसे भी स्कूल्स नहीं चालू हो रही है, तो आप प्लीज़ घर बैठकर अपना पढ़ाई को स्टार्ट कर दीजिए। कुछ ना कुछ मदद ज़रूर मिलेगा, ये मेरा वादा है आपसे। सो करना क्या है, अभी आप आराम से फ्री क्लासेस का लुत्फ़ उठाइए, अपने दोस्तों को बोलिए। यूट्यूब चैनल पे मैं सारे के सारे लेक्चर्स 30 जून तक अपलोड कर रहा हूँ। सारे के सारे लेक्चर्स मतलब टोटल कोर्स तो नहीं बना पाएंगे 30 जून तक, जितना चैप्टर्स हम रिकॉर्ड कर पाएंगे हम आपको 30 जून तक यूट्यूब चैनल पे देंगे। उसके बाद सर क्या होगा, उसके बाद आप हमारे ऐप डाउनलोड करोगे और आप हमसे संपर्क करिए 9830175050। अगर ये वीडियो कोई टीचर्स देख रहे हैं तो बहुत सारे टीचर्स भी हमसे जुड़ना चाहते हैं, so you all are most welcome. हम आपको दिल से निमंत्रण देते हैं कि आप आइए BACA classes के साथ जुड़िए। अब दोस्तों कुछ बातें जो मैं बहुत दिल से फील करता हूँ वो ये है कि आज के डेट में रटना एक बहुत इजी माध्यम बन गया है। जो भी थ्योरी पेपर्स है आइए उसको रट लेते हैं, बट दोस्तों इससे आपका बेस बहुत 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 कमज़ोर हो जा रहा है। आप जितना टाइम इन्वेस्ट कर रहे हो वो सब बेकार हो जा रहा है। सो क्या हम रट के पढ़ेंगे? बिल्कुल नहीं। क्या मैं आपको शॉर्ट नोट्स लिखा दूंगा बस आप उसको पढ़ के चले जाइए तो हो जाएगा? बिल्कुल भी नहीं। हम फॉलो करेंगे ICSE के प्रिस्क्राइब्ड टेक्स्ट बुक। मैं आपको हिंदी में समझाना चाहता हूँ, ऐसा नहीं है कि मेरे को English नहीं आता। देखो मैं उदाहरण पर थोड़ा सा English बोल के दिखाता हूँ, आपको समझ में आ जाएगा। Well students, how are you guys? You want to study economics, and well, we can study economics in English. I can explain each and every word in English, but trust me friends, that's not going to last in your brain for a long, long time. So इसका मतलब ये कि देखो English बोलना आता है मेरे को, मगर मैं English में नहीं समझाना चाहूँगा, क्योंकि जो इजी तरीके से आप समझोगे हमारे मातृभाषा में, हिंदी में अगर कुछ भी चीज़ समझोगे तो मैं कॉन्सेप्ट को ना हथौड़ा से मार मार के आपके दिमाग में घुसा दूंगा। बहुत आराम से आप समझोगे और बहुत मज़े से समझोगे। मगर सिर्फ हिंदी में समझने से तो नहीं होगा सर, आंसर्स तो English में लिख के आना होता है। बिल्कुल सही। सो हम क्या करेंगे, English prescribed text book, English का जो प्रिस्क्राइब्ड टेक्स्ट बुक है, we will try to go line by line.
जनरली ऐसा नहीं होता है। जो टेक्स्ट बुक है उसको हम लोग नहीं पढ़ते हैं, तो समझ में ये नहीं आता तो टेक्स्ट बुक खरीदते क्यों है। हर साल बहुत सारा पैसा हम लोग इन्वेस्ट करते हैं टेक्स्ट बुक खरीदने में, और वो टेक्स्ट बुक से स्कूल में भी पढ़ाई नहीं किया जाता। टीचर्स बोलते हैं आओ मैं तुम्हें शॉर्ट नोट्स लिखवा देता हूँ और उसी से पढ़ लो। मगर टेक्स्ट बुक का जो ज्ञान है, उसमें जो डिटेल्स है, अगर हम और आप उससे पढ़ लें तो दो फ़ायदा है। एक तो डिटेल स्टडी करेंगे हम, सिंक्रोनाइज वे में करेंगे, और English का जो प्रिस्क्राइब टेक्स्ट बुक है हम लोगों को मिलेगा टेक्स्ट बुक से English लैंग्वेज, किस तरीके से आपको आंसर्स लिखना है वो टेक्स्ट बुक से अगर हम पढ़ेंगे तो आपको वो आंसर्स लिखने का स्टाइल टेक्स्ट बुक से मिल जाएगा। समझाने का स्टाइल मेरा रहेगा हिंदी में, पढ़ेंगे टेक्स्ट बुक को जो है English में। ऐसा क्यों कर रहे हैं सर, प्लीज़ बहुत लंबा हो जाएगा। नहीं नहीं, बिल्कुल भी लंबा नहीं होगा। इससे क्या होगा, पढ़ाई करते करते रिवीजन आपका साथ साथ चलेगा। बहुत स्पीड में नहीं पढ़ेंगे, स्लो एंड स्टडी पढ़ेंगे, because I totally believe slow and steady wins the race. और एक फ़ायदा क्या है कि आप आराम से जब हिंदी में समझते हो और English का जो भाषा आपको मिल जाता है, तो रिवीजन करते समय वो बहुत ज़्यादा उपयोगी साबित होता है रिवीजन करते समय। क्योंकि अगर मैंने आपको कुछ हिंदी में समझाया, उसके बाद रिवीजन का मटेरियल कहाँ से लाओगे, आंसर्स जो लिखना है वो कहाँ से लिखोगे, तो प्रॉब्लम वहीं पर होता है। टीचर ने अगर समझा दिया English में तो वो English वैसे भी बहुत ज़्यादा स्ट्रांग नहीं है, तो वो याद नहीं रहता है। टीचर ने हिंदी में समझा दिया, समझ में आ गया, बट वो हिंदी को English कैसे करे वो समझ में नहीं आता। That is the reason why we need to catch hold of the prescribed text book. उससे क्या होगा, एक जो प्रिस्क्राइब टेक्स्ट बुक से हम लोग को डर लगता है कि किताब तो भैया खोलना ही नहीं है, किताब तो बस फेंक दो, नहीं, बहुत गलत है। मैं आपको समझाऊंगा वर्ड बाय वर्ड, एक एक वर्ड मैं आपको समझाऊंगा, सब कुछ आपको समझ में आएगा ही आएगा, कोई चांस नहीं है कि आपको समझ में नहीं आए। उसके बाद जब आपको समझ में आ जाए, बहुत प्यार से आप टेक्स्ट बुक को बस क्विक रीडिंग लगाएंगे, कॉन्सेप्ट्स आपके दिमाग में। और मेरे पढ़ाने के समय मैं आपको बताऊंगा कि ये इंपॉर्टेंट लाइंस है, इसका आप सेल्फ नोट्स बनाइए, क्योंकि टेक्स्ट बुक में तो बहुत सारे पेजेस है। अब आपको रिवीजन के समय नोट्स जो चाहिए, तो छोटा रिवीजन करना है आपको, क्विक रिवीजन करना है, छोटा पढ़ाई करना है, तो मैं आपको पढ़ाते पढ़ाते बोलता रहूँगा कि ये आप प्लीज़ नोट्स बनाते रहिए।
तो इससे क्या होगा, आप पढ़ रहे हो, आप समझ रहे हो, आप नोट्स बना रहे हो, आपको टेक्स्ट बुक से रेफरेंस लेने में अब डर नहीं लग रहा है, हिंदी में समझ रहे हो, English लैंग्वेज का कोई कमी नहीं है, क्योंकि लैंग्वेज जो है किताब में दिया हुआ है, किताब का एक एक वर्ड मैं आपको समझा रहा हूँ हिंदी में, एक एक वर्ड जब आप समझ ला रहे, समझ जा रहे हो तो आप बहुत आराम से उसको आंसर्स लिख कर आ पाओगे। सो क्या ये क्लियर है दोस्तों? क्या हम स्टार्ट कर सकते हैं? चलिए करते हैं। हम लेंगे ये वाला किताब, elementary economics economic application for ICSE class 10। अब सर मेरे पास तो ये किताब नहीं है सर, तो क्या मैं क्या करूं? देखो, अगर किताब नहीं है हम आपको पीडीएफ मेल करा देंगे, तो आपको किताब खरीदने की भी दरकार नहीं है। Point number one. Point number two, अगर आपके पास कोई और भी किताब हो तो किताब इज़ नॉट इम्पॉर्टेंट, जो कॉन्सेप्ट्स है वो ICSE Syllabus के अनुसार है, तो वो ICSE Syllabus को हम कवर करेंगे। ICSE Syllabus के प्रीवियस ईयर के टेस्ट पेपर्स भी सॉल्व करेंगे, सब कुछ सॉल्व करेंगे, पह-, मगर पहले आप समझिए, समझना ज़रूरी है। सो देबाशीष मजुमदार जी का किताब है, सिलेबस आपके स्क्रीन पर है दोस्तों। Today we will start with this chapter. So ये बुक को हम फॉलो करेंगे। These are the contents and let's start. किस तरीका से पढ़ना है आप देखिए, बहुत प्यार से धीरे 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 समझ लेंगे हम आज। द theory of demand से स्टार्ट करना है। द theory of demand, इसमें क्या है, जैसे कि आपको मैंगो खाना है, you want to have mango, so क्या हम बोल सकते हैं कि यू आर डिज़ायरिंग, मैंगो का डिज़ायर है, मैंगो का इच्छा है, मैंगो का वांट है, बिल्कुल बोल सकते हैं। क्या ये वांट को हम डिमांड बोल सकते हैं? देखो बिल्कुल बोल सकते हैं। हाँ हाँ, मेरे को डिमांड आए, पापा को मैंने डिमांड किया, पापा पापा मैंगो चाहिए, सो आई डिमांडेड, ठीक है जी। सो English का शब्द देखो, वांट, डिजायर, डिमांड, English के हिसाब से एक जैसा लगेगा आपको, मगर क्या अभी हम English पढ़ रहे हैं? नहीं, हम पढ़ रहे हैं Economics. सो Economics में मेरे दोस्त ये डिमांड शब्द का एक अलग मीनिंग निकल के आता है, थोड़ा सा फिल्टर होता है। सो डिमांड क्या है ये आज हमको पढ़ना है। सप्लाई क्या होता है?
ये हम पढ़ेंगे बाद में, बट मैं आपको अभी से बताना चाहता हूँ कि ये डिमांड एंड सप्लाई के वजह से प्राइस डिटर्मिनेशन होता है। प्राइस, जैसे मैंगो का आप इच्छा रखते हैं, डिज़ायर करते हैं, तो सिंपली पुट, सिंपल भाषा में हम बोलते हैं कि हाँ हाँ मैं मैंगो का डिमांड कर रहा हूँ, सिंपल भाषा में, मगर desire and want is not equal to demand. ठीक है, सो आप इच्छा रख रहे हो, आपका इच्छा जो है, अगर उस इच्छा के पीछे जेब गर्म है, पॉकेट गर्म है, इच्छा तो है और पैसे भी है, ए पैसे हैं मेरे पास, हाँ मैं मैंगो लूँगा, हाँ मेरे पास पैसे हैं। अगर आपके पास पैसे हैं तो वो इच्छा शक्ति जो है वो डिमांड बन जाता है, क्योंकि अगर पैसे नहीं हैं तो भैया सिर्फ इच्छा ही इच्छा है, Economics में उसे डिमांड नहीं माना जाएगा। सो डिमांड क्या है? इच्छा, desire, want backed by the money power, pocket में पैसा है या नहीं। इसका मतलब ये है कि सड़क पे जो भिखारी बैठा हुआ है वो भी आम खाने का इच्छा रखता है, मगर उसके पास पैसे नहीं है। क्योंकि उसके पास पैसे नहीं है तो वो डिमांड का हिस्सा नहीं बनेगा। सो मेरे ख्याल से ये एकदम क्लियर है। इसी हिसाब से इमेजिन करिए टॉय मैन्युफैक्चरर, टॉय मैन्युफैक्चरर जो खिलौना बनाता है, बच्चों का खिलौना बनाता है। बहुत सारे गरीब है इस देश में, उनके पास भी बच्चे हैं और उन बच्चों का भी डिज़ायर है कि मेरे पास भी खिलौना हो। वो भी अपने पापा को बोलते हैं, पापा पापा मेरे को गुड़िया ला के दो। बट क्या उनके पापा वो गुड़िया ला के दे पाते हैं? नहीं दे पाते। सो क्या Economics के पॉइंट ऑफ व्यू से हम उसको डिमांड समझेंगे? नहीं समझेंगे, क्योंकि वो डिमांड नहीं है। तो जो टॉय मैन्युफैक्चरर है, जो सप्लायर है, टॉय मैन्युफैक्चरर क्या है? वो सप्लायर है, सप्लायर वो टॉय को सप्लाई करता है मार्केट में, और जिन लोगों का डिमांड था वो टॉय को खरीद लेते हैं। अब इमेजिन करो एक लाख पैसे वाले बच्चे हैं और पांच लाख गरीब बच्चे हैं। सो डिमांड टोटल कितना हुआ? टोटल डिमांड कितना हुआ बच्चों बताओ? टोटल डिमांड क्या छह लाख हुआ या टोटल डिमांड एक लाख हुआ? टोटल डिमांड मेरे दोस्तों एक लाख टॉयज का होगा। इसका मतलब यह है जो सप्लायर है वो छह लाख टॉयज नहीं मैन्युफैक्चर करेगा, वो सिक्स लैक्स मैन्युफैक्चर नहीं करेगा। और क्यों नहीं करेगा? क्योंकि उसे मालूम है पांच लाख टॉयज का डिमांड नहीं है। बट पापा वो गरीब बच्चों ने तो डिमांड किया था।
गरीब बच्चों ने अपने पिताजी से डिमांड किया था, पापा पापा टॉय चाहिए, मगर इकोनॉमिक लेवल पे, Economics का जो फंडा है उस लेवल पे उसके पिताजी के पास पैसे नहीं है, तो वो टॉय मैन्युफैक्चरर को पैसे नहीं दे पाएगा। इसीलिए टॉय मैन्युफैक्चरर उस 5 लाख बच्चों का जो डिज़ायर है, जो वांट है, उसको इग्नोर करेगा। कहने का मतलब ये है कि ये जो 5 लाख बच्चों का जो इच्छा है, इसको हम लोग सप्लायर को इंफॉर्मेशन नहीं देंगे। तो इसका मतलब क्या हम ये कंक्लूड कर लें कि एक्चुअल डिमांड 5 लाख बच्चों का नहीं है, एक्चुअल डिमांड Economics में 1 लाख बच्चों का ही माना जाएगा, क्योंकि उन 1 लाख बच्चों के पास पैसे हैं, या बच्चों के पास पैसे हैं या बच्चों के पापा के पास पैसे हैं। अब एक ये जो बोल रहे हैं पैसे हैं पैसे हैं पैसे हैं, इसको इकोनॉमिक भाषा में दोस्तों क्या कहते हैं ये हम आपको बताएंगे। इसको Economics के भाषा में कहते हैं परचेजिंग, परचेजिंग पावर। कहने का मतलब ये है कि वो 1 लाख बच्चे जिनके पिताजी ने प्रॉमिस किया कि बेटा चिंता मत करो मैं टॉय ला के दूंगा, उनके पिताजी के पास परचेजिंग पावर है, परचेज करने का शक्ति है, पावर है। और वो गरीब बच्चों के पिताजी के पास परचेजिंग पावर बिल्कुल भी नहीं है। ये परचेजिंग पावर शब्द जो है ये Economics में बहुत इंपॉर्टेंट शब्द है। बहुत बार ये शब्द हम लोग से मुलाकात करने आएगा और अगर हम नहीं समझेंगे इस वर्ड को तो बाद में दिक्कत होगा। सो परचेजिंग पावर इंपॉर्टेंट है और आप समझ गए हो। सो क्या अब हम स्टार्ट करें? अच्छा एक बात और बताओ, खिलौना जो है मैन्युफैक्चरर ने खिलौना बनाया, टॉय बनाया, डिमांड है, सप्लाई है, ये डिमांड एंड सप्लाई मिला जुला के क्या डिटरमाइन करता है पता है दोस्तों? प्राइस। इस खिलौना का क्या दाम रखें हम, ये डिमांड एंड सप्लाई कहीं ना कहीं कंट्रीब्यूट करता है प्राइस डिटर्मिनेशन में। ये आज तो हम नहीं समझ पाएंगे तुरंत, क्योंकि आपको डिमांड समझना होगा, डिमांड के बाद आपको सप्लाई समझना होगा, मार्केट का मैकेनिज्म समझना होगा। और विश्वास करो बहुत इंटरेस्टिंग है। अगर इसको हम लोग समझ के करेंगे तो आपको लगेगा ही नहीं कि ये कुछ हम एडिशनल पढ़ रहे हैं। आपको ये लगेगा कि अरे ये तो हमारा कॉमन सेंस का बात हो रहा है, एकदम कॉमन सेंस, बहुत मजा आने वाला है, बहुत मजा आने वाला है। सो, कैसे प्राइस डिटर्मिनेशन होता है भाई? एक जो गुड़िया है उसका दाम 100 रुपया क्यों है? उसका दाम 110 भी हो सकता था, उसका दाम 210 भी हो सकता था, उसका दाम 500 रुपया भी तो हो सकता था, मगर इस गुड़िया का दाम 100 रुपया ही क्यों है?
ये तो हमने कभी नहीं सोचा। बट अब आप बड़े बच्चे हो गए हो, क्लास टेन में आ गए हो, Economics पढ़ना है आपको, तो सोचना शुरू करो। सोचोगे इतना मज़ा आएगा क्योंकि नए नए कॉन्सेप्ट्स को सीखोगे। You have to learn to question the concepts. सवाल आपके मन में पैदा होना ज़रूरी है। सो, कभी भी आपके मन में अगर सवाल हो तो सर ये तो वीडियो लेक्चर्स है, नहीं नहीं नहीं, वीडियो लेक्चर ज़रूर है, मगर हम आपको जोड़ेंगे WhatsApp ग्रुप में रजिस्टर्ड स्टूडेंट्स को। अनरजिस्टर्ड स्टूडेंट्स को माफ़ करिएगा, नहीं जोड़ पाएंगे क्योंकि समय बहुत लिमिटेड रहता है और क्योंकि यूट्यूब के माध्यम से ये वीडियोस पूरे देश भर में पहुंचता है तो सबको हेल्प तो नहीं कर पाएंगे, मगर रजिस्टर्ड स्टूडेंट आपको हेल्प करना मेरा फ़र्ज़ है। तो 9830175050 पे अगर आपको नहीं ऐड किया गया है मेरे टीम मेंबर से तो आप मेरे को इन्फॉर्मेशन दीजिए कि सर मैं अभी तक WhatsApp ग्रुप में एडेड नहीं हूँ। और क्या करते हैं हम, हमारा एक ज़बरदस्त एलएमएस सिस्टम है, learning management system. Learning management system में हमने क्विज फॉर्मेट के बहुत सारे कौन बनेगा करोड़पति स्टाइल में क्वेश्चंस डाल रखे हैं। वो क्विज आप घर पे बैठ के लोगे, हर एक चैप्टर के बाद आप क्विज खेलोगे और आपका स्कोर कितना मिल रहा है आपको, आपको भी पता चलेगा, मेरे को भी पता चलेगा, और हम आपके पिताजी माताजी तक भी अगर चाहें तो स्कोर पहुंचा सकते हैं। सो आपका परफॉर्मेंस को हम ट्रैक करेंगे। ये मत सोचिएगा कि सर को कुछ नहीं पता है, सर को सब पता है। आप क्या कर रहे हो, कौन सा लेक्चर कितना बार देख रहे हो, किस समय पे देख रहे हो, हमें सारा इन्फॉर्मेशन मिल जाता है। सो theory of demand है, स्टार्ट करते हैं दोस्तों। क्योंकि आज पहला दिन है सो हमने इंट्रोडक्शन दे दिया, सारा फीचर समझा दिया, और 30 मिनट से ज़्यादा हम नहीं चाहते हैं कि हम लोग पढ़ाई करें। 30 मिनट्स Economics का 30 मिनट्स को अगर आप इन डेप्थ एनालिसिस के साथ सुन लेते हो तो उसके बाद आप ब्रेक लीजिए और फिर आपका अंदर से इच्छा है तो दोबारा लेक्चर को देखिए, दूसरा लेक्चर को देखिए। तो कोशिश यही रहेगा 25 से 30 मिनट का हम लेक्चर करेंगे रिकॉर्ड। सो आज का इंट्रोडक्शन स्टार्ट करते हैं। होपफुली शायद आज यहीं तक हम पढ़ पाएंगे। सो स्टार्ट करते हैं दोस्तों। When the price mechanism works freely, अब ये प्राइस मैकेनिज्म जो वर्ड है, अभी अभी जैसे मैंने कहा कि गुड़िया का दाम 100 रुपया क्यों, 110 रुपया क्यों नहीं, इसे कहते हैं प्राइस मैकेनिज्म। किसी भी आइटम का प्राइस कैसे फिक्स किया जाए। सो प्राइस फिक्स करने के लिए अगर गवर्नमेंट बोलती है कि भैया जो भी मैन्युफैक्चरिंग होगा, मैं गवर्नमेंट हूँ, मैं प्राइस फिक्स करूँगा। हमारे देश में मोदी जी है, अगर मोदी जी आपको आके बोले कि देखो भैया तुम जो भी बनाना बना लो, मेरे आदेश अनुसार बनाना होगा, प्राइस मैं ही फिक्स करूँगा, तो इसका मतलब क्या है कि प्राइस कौन फिक्स कर रहा है? आपको क्या प्राइस फिक्स करने का आज़ादी है, फ्रीडम है? नहीं है। तो ऐसा इकोनॉमी को क्या बोलते हैं, ये हम पढ़ेंगे बाद में। कैपिटलिस्ट इकोनॉमी में क्या होता है कि आप खुद बनाइए प्रोडक्ट को, गवर्नमेंट के पास आपको नहीं जाना है, प्राइस आप खुद फिक्स करिए, ठीक है। When the price mechanism works freely, तो प्राइस मैकेनिज्म, प्राइस क्या फिक्स करना है, फ्री है, फ्रीडम है। कैपिटलिस्ट इकोनॉमी में ये फ्रीडम है। सो इंडिया कैपिटलिस्ट इकोनॉमी है। मैं अपना गुड्स का, सर्विसेज का जो प्राइस मैं रखना चाहता हूँ मेरे ऊपर है जी। आपको खरीदना है तो खरीदिए, नहीं खरीदना तो मत खरीदिए। जब कोई मेरा प्रोडक्ट नहीं खरीदेगा तो मैं अपने आप प्राइस कम करूंगा ना, समझे। अब मैंने गुड़िया का प्राइस रखा है दो सौ रुपया, कोई खरीद ही नहीं रहा। जब कोई नहीं खरीद रहा तो मैंने बोला चलो एक सौ अस्सी रख देते हैं, कोई नहीं खरीद रहा। फिर मैंने एक सौ पचास किया, कुछ लोग खरीदे। फिर मैंने एक सौ पच्चीस रख दिया, बहुत लोग खरीदा, मैंने एक सौ पच्चीस पे फिक्स कर दिया प्राइस। तो ये प्राइस फिक्स कौन किया? मैंने किया। So when the price mechanism works freely without government intervention, तो गवर्नमेंट का इंटरवेंशन बिल्कुल भी नहीं है, आपको प्राइस रखने का अपने प्रोडक्ट्स पे अधिकार है। Prices of commodities are determined by their demands and supplies. तो कौन डिटरमाइन कर रहा है? Demand and supply. अब देखो, सोच के देखो, मैंने गुड़िया का प्राइस रखा, टॉय का प्राइस रखा टू हंड्रेड रुपीज, और बहुत डिमांड है मेरे पास, समझ लो वन हंड्रेड पीस है, मेरे पास वन हंड्रेड पीस है और मैंने प्राइस रखा टू हंड्रेड रुपीज, और बाहर देख रहा हूं कि एक सौ पचास लोग खड़े हैं खरीदने के लिए, एक सौ पीस मेरे पास है और दुकान में लाइन लगा हुआ है। देखो दोस्त, अभी लॉकडाउन है, इमेजिन करो कि मेरे पास एक सौ पचास किलो आलू है और लोग बहुत खड़े हैं, कम से कम एक सौ पचास से भी ज़्यादा लोग खड़े हैं, और कोई एक किलो कोई दो किलो आलू लेने वाला है। तो मैं आलू का दाम दस रुपया किलो रखा था, क्योंकि इतने सारे लोग खड़े हैं, डिमांड इतना ज़्यादा है, मैंने दस रुपया के जगह पंद्रह रुपया किलो भी रख दिया, तो भी वो दाम कुछ ना कुछ लोग देने के लिए रेडी है, क्योंकि ये एक सौ पचास लोग आपस में कॉम्पीट करेंगे। अरे भाई तुम दस रुपया नहीं, मैं तुमको ज़्यादा दूंगा, मेरे को दे दो आलू, मेरे को दे दो। सो देखो यही है प्राइस मैकेनिज्म।
So demand and supply, इसका मतलब क्या, डिमांड बहुत ज़्यादा है और मेरे को पता है कि 10 मिनट में या आधा घंटा में या एक घंटा में मेरा आलू पूरा सब कोई लेके चले जाएंगे, तो मैं 10 रुपया की जगह 15 रुपया भी रख दिया तो भी मेरे को कोई फ़र्क नहीं पड़ा। हो सकता कुछ लोग नहीं खरीदे बट बहुत लोग लाइन पे थे, तो मेरा आलू ख़त्म हो जाएगा। अब इमेजिन करो मेरे पास 1000 किलो आलू है और ख़रीदने वाला कोई नहीं है, मैंने 10 रुपया किलो रखा दाम, कोई नहीं खरीद रहा, कोई नहीं खरीद रहा, अब क्या करें? तो मैंने ऑफर निकाला 1 किलो पे 1 किलो फ्री, क्योंकि मेरे को पता है 10 दिन बाद ये आलू सड़ जाएगा, तो सड़ा हुआ आलू तो वैसे भी कुछ नहीं खरीदेगा, कोई नहीं खरीदेगा। तो 1000 किलो आलू बच गया है और मैं 1 किलो पे 1 किलो फ्री दे रहा हूँ। तो प्राइस जैसे मैंने कम किया, 1 किलो पे 1 किलो फ्री, मतलब 10 रुपया का दाम एक तरीके से 5 रुपया हो गया। तो बहुत लोग आए और ख़रीद के चले गए। ऐसा होता है ना। तो यही है Economics दोस्तों, इसी को हमें समझना है कि ऐसा क्यों होता है, ऐसा क्यों होता है। We shall approach the theory in steps. ये ऐसा क्यों होता है, इसका जो थ्योरेटिकल बातें हैं इसको हम लोग स्टेप बाय स्टेप पढ़ेंगे। In this chapter we shall discuss the theory of demand. Demand जो है मैंने आपको थोड़ा सा एक्सप्लेन किया था स्टार्टिंग में। डिमांड का जो थ्योरेटिकल बातें हैं, जो बड़े-बड़े इकोनॉमिस्ट हुए उनका क्या सोच था डिमांड के थ्योरी के बारे में, डिमांड के बारे में, वो हम डिस्कस करेंगे। In the next chapter we shall discuss theory of supply. Demand के साथ सप्लाई भी पढ़ना ज़रूरी है, बट वो पढ़ेंगे नेक्स्ट चैप्टर पे। Then we shall be in a position to bring the two theories together. So demand and supply के थ्योरी को साथ में लाएंगे तो ही हम सही तरीके से समझ पाएंगे। क्या समझेंगे हम? And explain how the price of a commodity is determined by the interaction between demand for and the supply of the commodity. अभी जैसे मैंने आलू का एग्जाम्पल दिया, मेरे पास सप्लाई कितना था, 10,000 किलो आलू था और डिमांड कम था, तो मैंने अपना बुद्धि लगाया प्राइस के साथ। मेरे पास 1000 किलो आलू था और डिमांड था 2000 किलो आलू का, तो मैंने प्राइस को बढ़ा दिया। मेरे को लग रहा था कि अरे यार आलू खरीदने वाले बहुत लोग हैं, टेंशन लेने का नहीं। और जब लगा कि आलू बहुत और खरीदने वाले कम है तो टेंशन हुआ। टेंशन होने से प्राइस कम किया तो लोग आलू खरीद के चले गए। So although we shall talk about one commodity, अब देखो बात आलू का करें, बात टॉय का करें, बात किसी चीज़ का भी करें, the theory will be generally applicable to any commodity. So दोस्तों आज हम यहीं पर रुकते हैं। आपको आइडिया मिल गया होगा कि हम बहुत धीरे-धीरे चलेंगे, प्यार से चलेंगे, एक-एक चीज़ हम आपको समझाएंगे। इससे ये ज़रूर होगा कि आने वाले टाइम पे कोई भी आपको चैलेंज नहीं कर पाएगा। आराम से सीए हो या सीएस हो या सीएफए हो, आप फर्स्ट अटेम्प्ट में क्लियर करोगे। ये मेरा आशीर्वाद है, ये मेरा वादा है। So love you so much, thank you, bye bye.